Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon King सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जू बोल रहा होता है तुम्हें ये किसने दिया, मैं भी ट्राई करना चाहता हूँ। वुलिन बोल रहा होता है वो मेरे अंकल मास्टर के फ्रेंड है, अब जरा भी नहीं बचे हैं। तो एपिसोड नंबर 111 की स्टार्टिंग होती है। वुलिन बोल रहा होता है हाँ तुमने कोई जगह सोची जहाँ पे हम अपने ओपोनेंट्स को फाइंड कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। गुई बोल रही होती है चलो स्पिरिट पगोडा चलते हैं। वुलिन बोल रहा होता है ये ग्रेट है, वहाँ पे कुछ ज़्यादा साउल मास्टर्स होंगे स्पिरिट पगोडा पे, ये परफेक्ट प्लेस है ओपोनेंट्स को ढूंढने के लिए। फिर हमें हेवन डाउ सिटी के स्पिरिट पगोडा का सीन दिखाई देता है। वहाँ पे जो मैनेजर होता है वो बोलता है मैंने तुम्हारी रिक्वेस्ट बाकी स्टाफ के मेंबर्स को बता दी है, पर इससे काफ़ी ज़्यादा रूल्स टूट जाएंगे क्योंकि हम एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि साउल मास्टर्स को सर्व करते हैं। हम ऐसे ही विजिटर्स को बोल नहीं सकते हैं कि तुम्हारे साथ फाइट करे या फिर मैच लड़े। गुई बोल रही होती है क्या कोई और तरीका है। मैनेजर बोल रहा होता है मैंने हायर अप से बात की पर ये इम्पॉसिबल है। हेवनली फिनिक्स डूलाओ ने बोला कि तुम्हें खुद ब खुद ही हैंडल करना पड़ेगा, ये हम कोई भी हेल्प नहीं देंगे। गुई बोलती ठीक है। वो फिर सभी को बोलती कि चलो चलते हैं। बोलिन बोलते ठीक है, हमें कोई और तरीका ढूंढना पड़ेगा, अगर नहीं भी कर पाएंगे हम ऐसा तो मैं ब्लैक स्मिथ एसोसिएशन जाऊंगा और अपने अंकल मास्टर को बोलूंगा, वो हमारी हेल्प कर सकते हैं। गुई बोल रही होती है कि वो सही नहीं होगा और काफी सारा टाइम लग जाएगा, मेरे पास प्लान है। जिंगलान बोल रही होती क्या तुम बोल रहे हो। वो दोनों एक ही प्लान बना रही होती हैं और खतरनाक क्रीपी सी स्माइल कर रही होती हैं एक दूसरे की तरफ देख के। वुलिन सोच रहा होता है कि मुझे अच्छी फीलिंग नहीं आ रही है इन दोनों को देख के। फिर हमें हेवन डाउ सिटी स्पिरिट पगोडा के बाहर का सीन दिखाई देता है। हमें एक इंसान दिखाई देता है जो चला होता है। वो सोच रहा होता है मैं गुजार लकी हूँ, मेरे को फाइनली थर्ड स्पिरिट साउल मिल गई जो सूटेबल है मेरे लिए। फ्यूजन के बाद मेरे को ऐसी फीलिंग आ रही है कि मैं स्ट्रॉन्ग हो चुका हूँ पहले से, अब से मैं true five ring soul king हूँ। अब मेरे पास स्ट्रॉन्ग स्पिरिट साउल है तो मेरे पास चांस है अपने आप को प्रमोट करने का। वो हैरान हो जाता है क्योंकि वहाँ पे वो सभी पहुंच जाते हैं। वो बोल रहे होते हैं कि करके कि तुम अगर तुम यहाँ से जाना चाहते हो तो सुनो, तुम्हें हमारे अगेंस्ट में जीतना पड़ेगा, क्या तुम तैयार हो। वैसे उसे रोक के रख देते हैं वहाँ पे दीवार बना के। इंसान बोल रहा होता है कि तुम बच्चे कर क्या रहे हो यहाँ पे। वो सारे मिलके बोल रहे होते हैं कि ये रास्ता हमारा है, अगर तुम यहाँ से जाना चाहते हो तो तुम्हें पैसा देना पड़ेगा। इंसान बोल रहा होता है कि क्या क्या बकवास कर रहे हो तुम, तुम कर क्या रहे हो यहाँ पे बेवकूफ़ हो तुम, स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर के आसपास ऐसी चीजें कर नहीं सकते हो, घर भाग जाओ। गुई बोलते स्टार्ट करते हैं। जिंगलान अटैक कर देती है उस इंसान की तरफ। वो अपनी स्किल को यूज कर रहा होता है बचने के लिए। जिंगलान बोलती कि गड़बड़ हो गई। जायन बोलती है 1 2 3 4 5, 5 रिंग्स हैं, ये साउल किंग है। गुयू अपने आइस स्पाइक से अटैक कर रही होती है। इंसान सोच रहा होता है ये बच्चे छोटे हैं पर इन सभी के पास 3 रिंग्स कैसी हैं, मैं साउल किंग हूँ, मेरी शील्ड आसानी से इन आइस स्पाइक्स को डिफ्लेक्ट कर सकती है, मेरे को नहीं होगा कुछ भी। वो हंस रहा होता है। तभी गुयू मल्टीपल एलिमेंट्स को यूज कर रही होती है। इंसान सोच रहा होता है क्या मेरी वाटर जो शील्ड थी वो गायब हो गई, मेरा वाटर एलिमेंट खत्म कैसे हो गया। गुयू उसे बांध देती है और जिंगलान अपने स्वॉर्ड को उसके सामने रख देती है। शायद वुलिन ने कुछ किया होता है। गुयू बोल रही होती है blue silver golden light formation. Wulin बोल रहा होता है कि मैंने सिर्फ अपने हाथ ही लाए, मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा था जब मैंने एलिमेंटल मार्शल सोल देखी। तो वो इंसान सोच रहा होता है कि मैं सबसे स्ट्रॉन्ग हूँ अपनी लाइफ में अभी इस टाइम पे, मैं ऐसे नहीं मरना चाहता इनके हाथों, ये तो बिल्कुल ही गलत बात है। वो इंसान बोल रहा होता है तुम चाहते क्या हो करना, हम स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर के आसपास है, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो। वुलिन बोल रहा होता है माफ कर दो अंकल, हमें अभी अभी अकेडमी से छुट्टी मिली हुई है तो हम एक्साइटेड थे देखने के लिए कि कोई स्ट्रॉन्ग इंसान है यहाँ पे जिनसे हम बातचीत कर सकते हैं। ये हमारी गलती है सारी, शांत हो जाओ, हम तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहते हैं। वो इंसान ऐसे रो पड़ता है और सोच रहा होता है कि अच्छी बात है कि मैं पागलों के हाथों नहीं पड़ा, मैं अभी भी जिंदा हूँ, पर कितना ज़्यादा शर्म की बात है। वो रोते हुए वहां से चल पड़ता है। वुलिन बोल रहा था तुम लोग, भी बोल रही होती तो क्या हुआ, सही तो हुआ, हमने आसानी से एक इंसान को हरा दिया। वुलिन बोल रहा होता है पर टीचर वू ने हमें रुकने के लिए नहीं बोला, तो शायद अभी भी कुछ गलत नहीं हुआ है। गुयू बोल रही होती है कि चलो ऐसे करते हैं तो हम इस तरीके की हरकतें करते हैं, स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर पक्का ही किसी न किसी को भेजेगा यहाँ पे। जो उनके स्क्वाड मेंबर्स होते हैं उनके पास फोर रिंग्स की पावर होती है, साथ में एक मेका आर्मर होता है। एक ग्रुप में तीन लोग होते हैं। वुलिन बोल रहा होता है कि तुमने तो सारी प्लानिंग पहले से कर रखी है। गुई बोल रही होती है मैंने कभी मेका के साथ फाइट नहीं की पहले। वुलिन सोच रहा होता है कि मेरे को अब थोड़ा सा बुरा लग रहा है इनके साथ आने से। तब एक इंसान वहां पे आ जाता है, मतलब कुछ लोग बोल रहे होते हैं कि किसकी हिम्मत है हेवन डाउ ट्रांसमिशन टावर के सामने ऐसी हरकतें करने की। मैकास आ जाते हैं वहाँ पे। वुलिन बोल रहा होता है जो पर्पल साउल टूल मैका है ये एक ऐसा मैका है जो कि साउल मास्टर की कॉम्बैट और सर्वाइवल एबिलिटीज को बढ़ा सकता है। गुरु तुमने कभी बात की नहीं थी कि इनके पास पर्पल मैका भी है। जो पर्पल मैका होता है वो बोल रहा होता है बच्चे यहाँ पे क्या कर रहे हैं, किसने साउल पावर यूज की अलार्म को बंद करने के लिए। ये जिंगलान वुलिन की तरफ इशारा करती है और बोलती है कि इसने किया है। वुलिन सोच रहा होता है तुम्हें जरा भी ऐसे शर्म सी नहीं फील हो रही है कि तुम मेरे को फंसा रहे हो यहाँ पे। वुलिन बोल रहा होता है मुझे माफ कर दो लो इन्फोर्सर, प्लीज मुझे अरेस्ट मत करो, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा। वो रोते हुए ऐसे बोल रहा होता है। पर्पल मैका बोल रहा होता है कि तुम ऐसे स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर के लोगों को इंसल्ट नहीं कर सकते हो, रूल्स रूल्स होते हैं तो मेरे को फॉलो करना पड़ेगा, टेंशन मत लो तुम, अगर तुम सच बातें बोलोगे तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, तुम्हारे पेरेंट्स को आना पड़ेगा यहाँ पे बात करने के लिए। पर वुलिन बोल रहा होता है ज्यादा कुछ नहीं होगा। पर्पल मैका बोल रहा होता है बस तुम्हें पैसा देना पड़ेगा, थोड़ा सा फाइन देना पड़ेगा। वुलिन बोलता है कि मैं मर जाऊंगा पैसा देने से अच्छा, पैसा सब कुछ है मेरी जिंदगी में, अगर तुम मुझे पकड़ सकते तो पकड़ो। वहां से भाग रहा होता है। पर्पल मैका उसके पीछे पड़ा होता है गुस्से से, बाकी सभी ऐसे स्माइल कर रहे होते हैं और ये जिंगलान अपनी स्वॉर्ड को लेके येलो मैका के ऊपर अटैक कर देती है। गुयू भी फायर बॉल्स को शूट कर रही होती है। जिंगलान ने अपनी स्टार गॉड स्वॉर्ड को यूज कर दिया होता है। गुयू मल्टीपल एलिमेंट्स को यूज कर रही होती है। जिजी भी अपने गोल्डन ड्रैगन, जिजी भी अपने लाइट ड्रैगन डैगर को यूज करता है। सारे मैकाज फंक्शन नहीं कर पा रहे होते। जो पर्पल मैका होता है वो वुलिन के पीछे पड़ा होता है, तभी वुलिन जल्दी से उसके पीछे पहुंच जाता है और अपने गोल्डन ड्रैगन बॉडी को यूज करके shaking heaven golden dragon attack को यूज कर देता है। साथ में ब्लू सिल्वर ग्रास से मैका को बांध देता है और अपने क्लो से अटैक करने लगा होता है। वो मैका जीजी के ऊपर अटैक करने लगा होता है, तभी जीजी बच जाता है। वो बोल रहा होता है तुम हो कौन? वुलिन बोलता है कि अगर तुम जानना चाहते हो कि हम कौन है तो तुम्हें पहले माफी मांगनी पड़ेगी। वो इंसान बोलता है क्या माफी मैंने? वुलिन बोलता है कि हम स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर हेडक्वार्टर से आए हैं, हमारा गोल ये है कि हमने तुम्हारी एबिलिटी को टेस्ट करना है कि तुम कितने अच्छे हो, पर तुम लोग इतने भी खास नहीं हो, गुयू प्लीज हमारा पासपोर्ट दिखाओ इन्हें। गुयू एक टोकन टाइप को बाहर निकाल देती है। वुलिन बोलता है कि मैं सिंपली तुम्हें एक लेसन सिखा रहा था, आज के दिन को याद रखो, पूरा रिव्यू राइट करो, लिखो कि क्या गलती है तुम्हारे अंदर, क्या तुम्हें सुधारना है। वो जो बैज था, टोकन था, उसे देखने के बाद इन्फोर्सर्स के पास कोई डाउट ही नहीं था। वुलिन बोलता समझते तुम। तभी और मैकाज वहाँ पे आ रहे होते हैं। वुलिन वहाँ से भाग जाता है सभी को उल्लू बना के। बाकी इन्फोर्सर्स भी हैरान होते हैं कि ऐसे क्यों भाग गए। फिर हमें एक जगह का सीन दिखाते हैं, उसे बैठे होते हैं। जीजी बोल रहा होता है कि तुमको ज्यादा अमेजिंग हो कैप्टन। गुई बोलते हैं अमेजिंग कैसे? जीजी बोल रहा होता है कि कितना अच्छा झूठ बोलता है ये, कि स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर के पास सच्ची मुच्ची जुडिशियल स्क्वाड होता है। गुई बोल रही होती है हाँ, पर वो एक दूसरे को अच्छे तरीके से जानते नहीं है, तो हम अपने आप को भी जुडिशियल स्क्वाड बोल सकते हैं। जीजी बोल रहा होता है वाह ये तो कुछ अमेजिंग है। वुलिन बोलते हैं नेक्स्ट टाइम तुम्हारे साथ कौन ही चलेगा नेक्स्ट टाइम, और मुझे ये चीज़ बताओ कि तुम्हें वो टोकन मिला कहाँ से? गुयू चोरी नहीं की है ना तुमने, सच बोलना। गुयू बोल रही है तो मैंने खुद ब खुद बनाया है वो, पर तुम मना नहीं कर सकती हो, हमारा तरीका सबसे ज्यादा तेज था। वुलिन बोल रहा होता है कि हम जाएंगे कहाँ अगर स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर अलर्ट कर देगा बाकी अथॉरिटीज को भी कि सिटी को ब्लॉक करना और हमें पकड़ना है। गुयू बोल रही होती है कि वो ऐसा नहीं करेंगे, वो मेरी टीचर को रिस्पेक्ट करते हैं। तो वो चोंगटियन वहाँ पे आ जाता है, वो सभी उसे ग्रीट करते हैं। वो पूछ रहे होते हैं कि टीचर क्या हम पास हो चुके हैं। वैसे सिंसियर फेस से देख रहे होते हैं उन सभी की मतलब वू चोंगटियान की तरफ। वू चोंगटियान हाँ कर देता है, वो सभी खुश हो जाते हैं। वुलिन देख रहा होता है वू चोंगटियान की तरफ, वू चोंगटियान स्माइल कर रहा होता है। वुलिन सोच रहा होता है टीचर स्माइल कर रहे हैं। फिर हमें बताया जाता है कि बात वही है कि Tang Wu Lin को ये नहीं पता था कि वू चोंगटियान अभी श्योर नहीं है कि उसे हंसना चाहिए कि रोना चाहिए इस टाइम पे। वू चोंगटियान सोच रहा होता है कि ये बच्चे तो गुस्सा खतरनाक है, खासकर Tang Wu Lin. अगर ये सही तरीके से मतलब इंटेलिजेंट और निडर बन के ग्रो नहीं होता तो ये बहुत बड़ा विलन बनता। मुझे थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ना है उसे, मुझे थोड़ा सा टफ होना पड़ना है इसके ऊपर। अगर ये विलन बन जाएगा तो चीज़ें खराब हो जाएंगी। विलन बोल रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि हम चीज़ें सही कर रहे हैं। फिर ऐसे हमें काफ़ी ज़्यादा लोग दिखाई देते हैं। एक्चुअल में एक हेडक्वार्टर का सीन, वो देख रहे होते हैं पूरी सिचुएशन को, लाइक कैसे वुलिन बोल रहा होता है कि हम स्पिरिट ट्रांसमिशन टावर के हेडक्वार्टर से आए हैं, हमारा गोल यही है कि तुम्हारी एबिलिटीज टेस्ट करना। वही सेम बात वुलिन ने बोला होता है कि इविल साउल मास्टर आया था कुछ ही टाइम पहले, तुम ऐसे कैसे किसी भी डेंजर को डील कर सकते हो अगर तुम इस मतलब केयरलेस तरीके से हरकतों करोगे। हमारा सिंपल मिशन यही था कि तुम्हें सिखाना है हमने, प्लीज़ आज की बातों को याद रखना। ऐसे वो पूरी बात सुन रहे होते हैं वुलिन की। जो मैनेजर होता है वो बोलता है क्या जो हेडक्वार्टर्स का जुडिशियल स्क्वाड है उसने हमारे जुडिशियल स्क्वाड को सुपरवाइज किया, मतलब वो ये सच बातें बोल रहे हैं। जो प्रेसिडेंट होता है वो बोल रहा होता है कि चाहे जो मर्जी इनके ओरिजिन्स क्यों ना हो, मैं पूछ रहा हूँ क्या ये सही है, हमारे जुडिशियल स्क्वाड ने सिंपल सी बात को क्यों नहीं पता लगाया। जैसी कि रिपोर्ट्स हैं, जो इविल साउल मास्टर है वो ट्रेन स्टेशन में आया था और मैंने किसी को भेजा था इन्वेस्टिगेट इन्वेस्टिगेट करने के लिए। हमारा जो जुडिशियल स्क्वाड है वो अच्छा नहीं है, आज से ऑरेंज अलर्ट पे कर दो जुडिशियल स्क्वाड को, सभी रिव्यूज लिखेंगे, जो कमी है तुम्हारे अंदर उसे सोचो, अपने ट्रेनिंग टाइम को डबल कर दो। सभी हाँ बोल रहे होते हैं। प्रेसिडेंट बोलता है टियानफेंग डूला ने कुछ बोला, मैनेजर बोल रहा होता है उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, हम इस सिचुएशन को खुद ब खुद ही हैंडल कर लेंगे। वो बीच में आएगी नहीं, और क्या हम इन बच्चों को ढूंढे। प्रेसिडेंट बोल रहा होता है कि ये काफ़ी बेइज्जती की बात नहीं थी, इन्फॉर्मेशन को हम दबा के रख रहे हैं, ऐसे फैलाओ मत। मैनेजर बोल रहा होता है कि हाँ आजकल के बच्चे कुछ ज़्यादा खतरनाक हैं। प्रेसिडेंट बोल रहा होता है कि तुमने ये बोला कि उन्हें दस सिटीज़ में जाना एग्जाम के लिए। मैनेजर बोल रहा होता है कि गुयू ने ऐसा बोला था। प्रेसिडेंट बोल रहा होता है इस ऊपर मतलब इस इन्फॉर्मेशन को छुपा के रखो, मैं श्योर हूँ कि हम ही नहीं अकेले जिनकी बेइज्जती होगी। मैनेजर बोल रहा होता है सर ये कैसी मेंटल स्टेट है तुम्हारी। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, मिलते हैं आपसे अब कुछ दिनों में, तब तक के लिए बाय।